सरकारी करमचारियों के जो संग्ठन है और उनके संग्ठनों के जो संग्ठन है उनका मुझे बड़ा रुभव है जब सरकारी करमचारियों के खिलाप में ओर आने लगे तब सरकारी करमचारियों की खास्तर से स्प्रिल काश्ट की और स्प्रिल ट्रायप की संख्या सबसे जागा थी उस समय रेली वगरा हुई एक दो ओर दवाब में वो बापस भी हुए सारे नहीं हुए इसका मतलब पूरी बात नहीं मानी सरकार ने और काफी नुक्सान हुआ उससे ज्यादा नुक्सान हुआ कोर्ट में क्योंकि कोर्ट ने बात सुनी नहीं और जिस बात के लिए कोई नहीं गया कोर्ट ने उसके अगेंस्ट भी हमारे अगेंस्ट में इखटे नहीं किये, क्योंकि सरकारी करमचारी पैसा देते हैं, पैसा सरकारी करमचारीों के पास ही है, वो अपनी तनकामे से देते हैं, चाहे वो बामसेफ हो, चाहे वो सरकारी करमचारीों का संग्ठन हो, दोनों ही सरकारी करमचारी की संग्ठन है, और बहुत चोटे-चोट वो सरकारी करमचारी नहीं हैं, मगर फिर भी मुखिया बने हुए, और ऐसे भी संठ्र हैं, जिनके जो मुखिया हैं, वो सरकारी करमचारी से रिटायर हो चुके हैं, फिर भी उसके बने हुए हैं, प्रधान बने हुए, क्योंकि पैसा बहुत आता है, मगर इन सरकारी करमचार के संठ्रम की जो अपलप्स था है वो बस वहीं तक्सीमित हो करें गई कि पांच जो ओडर आये थे उनमेंसे दो ओडर पास हुए तीसरा आधा दूरा हुआ बाकी नहीं हुए इसके बाद और भी ओडर आये और भी जज्जमेंट आये जिसमें सारा रेवेशन लग पर चला ग आई इस सारे के सारे मुवमेंट में सरकारी कर्मचारों के संठ्घंगे ठुकड़े ठुकड़े होती रहे और अलग narratives के लीडर बनते रहे क्योंकि मैंने आपको बताया कि पैसा अच्छा मिलता है कारण क्या है कि रामलया मैदान जो नेस्छनल नहरुल की और जो लोग रैली करते थे वो दिसंबर में और नवंबर में करते थे तो नवंबर में और दिसंबर में धूप अच्छी लगती है इसने टेंट की आवसकता नहीं होती तो टेंट का पैसा बच जाता है और वहाँ एक छत्री लगी हुई है पर्मारेंट जो मंच बन जाती है बहुत जादा कोई सकारी करमचारियों का नेता होगा तो वो दो हजार से लेके पांच जार कुर्सी पड़वाता है इससे जादा नहीं वो भी खाली रहती है भरती नहीं है क्योंकि दो हजार कुर्सी या जब फैलती है तो बहुत जादा लगती है उनको फैलाया जाता है तो कुल मिलाके जो खर्चा आप समझ सकते हैं कि 10-50-20 हजार रुपे जो समय था वो साउंड का और टेंट का मुस्किल से जो बैरिकेटिंग का है 10-50-20 हजार रुपे बैरिकेटिंग का अगर एक कुर्सी का खर्चा 10 रुपे मालने तो 5,000 कुर्सियां है तो 50,000 कुर्सी का 20 रुपे होता है एक लाक और बाकी जो लोग आते हैं वो अपने पैसे से आते हैं अपने पैसे से जाते हैं खाना वाना यहां बनता नहीं बहुत सारी रेलिये मैंने देखी हैं लोग अपना खाना खुदी लाते हैं खुद खाते हैं मगर पैसा बहुत इखटा होता है क्योंकि हर सरकारी करमचारी पैसा देता है, रैली है, बड़ा काम होना है तो वो पैसा सरकारी करमचारीयों के बाद में काम आता है जिस सरकारी करमचारियों के संटर्म में मैं रहा कोई ना हिसाब मांगता है ना ही कोई हिसाब देता है दोने तरफ से मांगने वाला भी कोई नहीं है कोई मांगने वाला है भी तो उसको निकाल देते हैं यह हिसाब मांगता है अच्छा अदम नहीं है और देने वाला कभी देता नहीं, हम काम कर रहे हैं, हम से हिसाब मांगोगे, तो चलता रहता है मगर एक भी समस्या सॉल्व नहीं हुई, और हर साल सरकारी करमचारी जो रेली करते थे, उनकी मांगें और उनका पर्चा बढ़ता गया जैसे पहले साल में अगर उनकी डिमांड थी सरकार से बार है, तो अगले साल में वो सोले हो गई, तो अगले साल में वो वीस हो गई, तो अगले साल में चौबिस हो गई, और एक वार ऐसी सितिया आई, कि पर्चे में मांगी मांग से भर गया जो डिमांड थी, और डिमांड एक भी पूरी नहीं हुई, डिमांड आती गहीं, संकट आते गहें, पर्चा बढ़ता गया, लोग पैसे देते रहें, रेलियां होती रहीं, मगर हुआ कुछ नहीं, तो यह तैमाना जाए कि जो सरकारी करमचारियों की जो लीडर हैं, उनमें दम नहीं है, और सरकारी करमचार के लिए जो पैसा खटा होता था, जो रेलियां होती थी, वो बंद हो गए, क्योंकि अब आरक्ष्ण का करें क्या, आरक्ष्ण तो है, मगर नौकरी नहीं है, तो आरक्ष्ण किसी ने खतम नहीं किया, सरकार भी कहती है कि हम आरक्ष्ण को हाथ नहीं लगा रहें, मगर आरक लोगे कहां, आपको तेल तो मिलेगा और बटन कहां है तेल देने के, तो यही बात अच्छी तरह से उन नेताओं की समझ में भी आ गई, जो आरेश्टन का काम करते थे, तो उन्हें का आप क्या करें, अब तक तो आरेश्टन के नाम पे हम लोगों से पैसा लेते थे, तो उन किसी ने उस एजंडे को 10.00 काईकरम और 15.00 काईकरम बिदल दिया, किसी ने पार्टी बना ली, किसी ने कुछ बना लिया, कूँकि उनको नेताओरी करनी है, मगर आपको यह सोचना है, कि जो व्यक्ती पहले काम करते थे, और जो उन्होंने प्रामिस किये, कि हम आरेश्टन आ रहे हैं उसमें वो कुछ कर पाएंगे क्योंकि पहले जो उन्होंने सिद्ध किया है कि वो कुछ नहीं कर सकते तो अभी क्या करेंगे अभी तो हलत तो जाता खराब है और सबसे बड़ी बात यह है कि वो पहले भी कभी इखटे नहीं आए और अभी भी इखटे नहीं है तो जब वो इखटे नहीं होंगे तो यह मुश्किल बात है कि वो कुछ कर पाएंगे समाज के लिए या जो लोग उनको पैसा देते हैं तो यह आपको समझना है क्योंकि जो लोग इस धंदे में हैं जो लोग इस काम में हैं जिनका यह बैपार है जिनका यह रुजगार है वो तो ठीक है उनके लिए तो वो तो करेंगे बर क्या आपने जो इन्वेस्ट किया यानि आपने जो पैसा दिया आपने जो टेलेंट दिया आपने जो टाइम दिया उसका रिजल्ट आया अगर उसका रिजल्ट नहीं आया है तो आपको उन नेताओं को बोलना चाहिए कि भई आपकी बसका नहीं है आप इखटे हो जाओ तो साथ बात बन जाए बिना इखटे हुए कुछ नहीं होगा अलग लग कुछ नहीं कर सकते और अगर वो आपकी बात ना सुने तो आप क्या करेंगे तो आप उनको पैसा देना बंद कर दिजिए उनको सपोर्ट देना बंद कर दिजिए उनकी बात करना बंद कर दिजिए आप जब उनको पैसा देना बंद कर देंगे ये उनकी सपोर्ट करना बंद कर देंगे, उनकी बात करना बंद कर देंगे, तो दो फायदे होंगे, एक तो आपका पैसा बचेगा, आपका टाइम बचेगा, आपका टेलेंट बचेगा, और दूसरा जब लोग उनके पास से निकल जाएंगे, तो वो इखटे हो जाएंगे, क्योंकि उनको नेतागरी क्यादत पड़ी हुई है तो वो इखटे होंगे तो साइद आपका काम बन जाए इसलिए आप इस वार इन नेताओं के जहांसे में नाएं और अगर आभी रहें तो कहें कि पहले इखटे हो जाएए पैसा तो बिलकुल मत दीजिए पैसी के आवश्कता नहीं है इखटा होने के लिए किसी पैसी के आवश्कता नहीं है बोलिए जब इखटे हो साब सारे हो जाएंगे तो हम पैसा देंगे ताकि वो काम आए इससे पहले नहीं धन्यवाद